नमस्कार, आपका स्वागत है Asia News India में। मैं पूनम आपके साथ। अयोध्या के राम मंदिर में स्थापित की गई रामलला की मूर्ति बनाने वाले कर्नाटक के मूर्तिकार अरुण योगीराज ने उस हथौड़े और छेनी की तस्वीर सार्वजनिक की, जिससे उन्होंने रामलला की आंखें तराशी थी। योगीराज ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर इसकी जानकारी शेयर की। योगीराज ने लिखा, इस चांदी के हथौड़े और सोने की छेनी से मैंने रामलला की दिव्य आंखें बनाई, सोचा इसे सबके साथ साझा करूं। अयोध्या में 22 जनवरी को अरुण की बनाई रामलला की प्रतिमा की प्राण प्रतिष्ठा हुई थी। इससे तीन दिन पहले 20 जनवरी को रामलला की पहली तस्वीर सामने आई थी। हालांकि तब कपड़े से उनकी आंखें ढकी थी। प्राण प्रतिष्ठा के दौरान रामलला की आंखें पहली बार दिखी थी। इसके बाद लोगों ने अरुण योगीराज की खूब तारीफ की। योगीराज ने काले रंग के एक ही पत्थर से पूरी प्रतिमा बनाई है, पत्थर को कहीं से जोड़ा नहीं गया। अरुण योगीराज की पत्नी विजेता ने बताया कि जब योगीराज को रामलला की प्रतिमा बनाने का काम मिला तो उन्होंने बच्चों की 2000 से ज़्यादा फोटो देखी। महीनों तक बच्चों को ऑब्जर्व करते रहे। उनकी मासूमियत देखने के लिए स्कूल, समर कैंप, पार्क जाने लगे। वहां कई कई घंटे बच्चों को खेलते हुए देखा करते थे। विजेता ने बताया कि अरुण ने इस बात का ध्यान रखा सब शिल्प शास्त्र के मुताबिक हो। साथ ही रामलला की मूर्ति का कंपोजिशन आसपास के डिजाइन से मेल खाना चाहिए और कंपोजिशन उभर कर आना चाहिए। प्रतिमा में लोगों को भगवान नजर आना चाहिए।
इसी के साथ बने रहें Asia News India के साथ। धन्यवाद।